हेलो गाइज, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppershint पर। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि b.ed entrance exam का जो एडमिट कार्ड है वो कल जारी कर दिया गया है और आप लोगों की जो परीक्षा है वो 6 जुलाई को होने वाली है। आप सभी लोग जितने भी व्यूअर्स हैं उसमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने कमेंट के माध्यम से या instagram पर मुझे पर्सनल मैसेज कर कर ये बात जरूर पूछी है कि सर आप ये बताइए कि बीएड में सरकारी जो है सीटें कितनी होती हैं और उन सरकारी सीटों को लेने के लिए हमें कितने अंक लाने होंगे, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि चार सौ नंबर का आपका पेपर होगा और इसमें गिनी चुनी ही सरकारी सीटें होती हैं, तो उसको हासिल करने के लिए हमें कितने अंक लाने होंगे। तो आज की ये वीडियो उन उन छात्रों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है जिनका एक सपना है कि मुझे सरकारी कॉलेज से ही हमको जो है बीएड करना है, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास पैसे इतने नहीं होते हैं कि वो जो है प्राइवेट कॉलेज में जाकर अपना जो है एडमिशन करवा सकें। तो सबसे पहले तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप बीएड में एडमिशन लेने जा रहे हो, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आप सभी लोगों को सारी इंफॉर्मेशन बिल्कुल सही तरीके से मिलाई दी जाएगी। सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या रहने वाला है, आपकी काउंसलिंग कैसे होगी, डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे, क्योंकि बीएड में एडमिशन लेने में काफी ज्यादा जो है दिक्कतें होती हैं। लेकिन अगर आप इस चैनल को आप सब्सक्राइब करते हैं तो पिछले तीन चार साल से जितने भी छात्र जो है यहाँ पर बीएड करते हैं इस चैनल के माध्यम से सारी इंफॉर्मेशन लेते हैं और उनका कभी कुछ भी गलत नहीं होता है। तो सभी लोग तो पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आप सभी लोगों को सारी ऑथेंटिक अपडेट मिलती रहे। तो चलिए हम सबसे पहले बात करते हैं कि टोटल कितनी सीटें हैं सरकारी की, हमें कितना नंबर लाना होगा, किस हिसाब से हम लोगों को स्ट्रेटजी फॉलो करनी है एग्जाम में। तो चलिए देर बिल्कुल भी नहीं करेंगे। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं आप सभी लोगों के लिए कि टोटल जो है यहां पर गवर्नमेंट सीट कितनी है। तो सबसे पहले तो आप यहां पर देख लीजिए, यहां पर जो है टोटल प्राइवेट कॉलेज जो है चौबीस सौ से ज्यादा हैं। अगर हम सीट्स इन गवर्नमेंट कॉलेज की बात करते हैं तो पचहत्तर सौ जो है यहां पर पचहत्तर सौ से ज्यादा यहां पर गवर्नमेंट सीट है। मैं आपको अप्रॉक्स बता दूं तो अठहत्तर सौ के आसपास जो है यहां पर चीजें हैं। लेकिन अगर आप रैंक ले आते हैं दस हजार रैंक के अंदर, अगर आपकी रैंक दस हजार रैंक के अंदर होती है तो आपको जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाती है। क्योंकि बहुत सारे छात्र ऐसे होते हैं जो बाद में गवर्नमेंट कॉलेज से नहीं करना चाहते हैं। मान लीजिए कुछ लोग ऐसे होते हैं जो प्राइवेट से ही करना चाहते हैं। अब आपको थोड़ा चौंकने में भी ये लग रहा होगा कि सर गवर्नमेंट मिलने के बाद कोई गवर्नमेंट क्यों छोड़ेगा, तो ऐसे भी बहुत सारे लोग होते हैं जिनको गवर्नमेंट मिलने के बावजूद भी वो प्राइवेट कॉलेज चूज करते हैं। उनका अपना पर्सनल कोई रीजन होता है, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज हो सकता है उनके घर से काफी ज्यादा दूर हो, वो वहां पर जाकर ना रह सकते हो, तो प्राइवेट कॉलेज अपने घर के आसपास ही ले लेते हैं। वो जब आपका रिजल्ट आएगा तो मैं उसके बारे में चर्चा करूंगा कि क्यों लोग ऐसा करते हैं और क्यों लोगों को ऐसा करना भी चाहिए जिनका दूर कॉलेज है, ठीक है, वो सब हम बाद में बताएंगे, ठीक है। वहीं पर हम बात करते हैं प्राइवेट कॉलेज की सीटों के बारे में। तो प्राइवेट कॉलेज में अप्रॉक्स दो लाख सीटें होती हैं और यहां पर आप देख सकते हैं सवा दो लाख के आसपास यहां पर सीटें आपको मिल जाती हैं। वहीं पर हम बात करते हैं सबसे पहले बीएड प्रवेश परीक्षा के बारे में। छह लाख नब्बे हजार के करीब जो है छात्रों ने यहां पर फॉर्म डाला है अब की बार, और टोटल सीटें हैं दो लाख चालीस हजार के आसपास यहां पर सीटें हैं, यानी कि तकरीबन चार लाख साढ़े चार लाख छात्र ऐसे हैं जो लोग जिन लोगों को प्राइवेट कॉलेज भी नहीं मिलेगा। ऐसे लोग तैयारी खूब अच्छे से करें क्योंकि अब की बार कंपटीशन अच्छा होने वाला है। हालांकि प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं, अगर आप ठीक ठाक पढ़ाई की हो तो प्राइवेट तो मिल ही जाना है। लेकिन सरकारी कॉलेज के लिए आप सभी लोगों के पास जो रैंक है वो आपके पास दस हजार रैंक के नीचे होना चाहिए। अब हम बात करेंगे कि टोटल इसमें कैसे हम लोगों को सेलेक्ट करना है, क्यों हम लोगों को जो है दस हजार रैंक के नीचे आना है, ठीक है। तो आपको दस हजार रैंक के लिए इसीलिए आना है क्योंकि आपको सरकारी कॉलेज लेनी है। दूसरी बात है कि कितने नंबर हम ले आए चार सौ में कि हमारी रैंक दस हजार के नीचे आ जाए। तो चलिए हम इस पर बात करते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, यहां पर आप लोगों ने एडमिट कार्ड देखा होगा तो उसमें दो चीजें देखने को मिलेगी कि आपका परीक्षा जो है दो पाली में होगा। पहला पाली जो है नौ बजे से बारह बजे तक होगा और दूसरा पाली दो बजे से पांच बजे तक होगा। जो पहले जो पाली है वो सामान्य ज्ञान और भाषा होगी, यानी कि सामान्य ज्ञान में आपका जीके आएगा पचास क्वेश्चन और भाषा में अंग्रेजी और हिंदी जो आपने चूज किया होगा ये भी आपके आएगी। तो ये टोटल जो आपके क्वेश्चन होंगे सौ क्वेश्चन होंगे, पचास आपका सामान्य ज्ञान रहेगा और पचास आपके हिंदी अंग्रेजी में से रहेगा जो आपने चूज किया होगा। तो सौ नंबर का ये होगा और ये सौ नंबर होंगे दो सौ मार्क्स के, ठीक है। ऐसे ही आप नीचे की तरफ आ जाइए और ये सभी के लिए कॉमन होगा, चाहे आप बीए की हो, बीएससी की हो, बीकॉम की हो, कुछ भी की हो, आपका ये जो दो सौ नंबर सभी का कॉमन होगा। वैसे ही आपको फिर पचास क्वेश्चन यानी सौ नंबर का आपको मिलेगा रीजनिंग और सौ नंबर की आपको मिलेगी विषय योग्यता। विषय योग्यता मतलब कि अगर आप आर्ट साइड से हैं तो आपको आर्ट साइड की क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, अगर आप साइंस साइड से हैं तो आपको साइंस साइड के क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, अगर आप कॉमर्स से हैं तो आपको कॉमर्स के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो यहां पर भी दो सौ नंबर हो जाता है, यानी टोटल अगर हम बात करते हैं तो हमारे पास हो जाता है नंबर यहां पर चार सौ। कितने नंबर हो जाते हैं? चार सौ नंबर हो जाते हैं। और इन चार सौ नंबर में अब आपको कितने नंबर लाने हैं हम उनके बारे में बात कर लेते हैं। यहां पर आप देख लीजिए, यहां पर जो है जनरल वाले छात्र अगर चार सौ में से दो सौ चालीस से दो सौ पचास नंबर के बीच में रहते हैं तो आप लोगों को गवर्नमेंट कॉलेज आराम से मिल जाएगी, क्योंकि जनरल कैंडिडेट हो और अगर आपके दो सौ चालीस नंबर आ जाते हैं तो ये उम्मीद है कि आपकी रैंक जो है वो दस हजार के अंदर अंदर ही रहने वाली है। ऐसे ही जो ओबीसी के छात्र हैं उनको दो सौ बीस से दो सौ तीस नंबर लाना है। आप लोग अपना previous year paper mock test देखिए और लगाइए और देखिए कि आपके टोटल कितने नंबर आ रहे हैं। एससी के एक सौ नब्बे से दो सौ हो जाएगा, एसटी का एक सौ नब्बे से पंचानवे हो जाएगा और ईडब्ल्यूएस का दो सौ बीस से दो सौ पच्चीस नंबर के आसपास होगा। तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज और गवर्नमेंट सीट जो है आराम से मिल सकती है। तो अभी समय है, अभी आपके पास जो है अभी आठ से दस दिन का समय है, आप लोग अच्छे से पढ़ाई कर लीजिए। थोड़ा सा प्रीवियस ईयर पेपर पर अब आप जो है फोकस करिए, किस टाइप से क्वेश्चंस आ रहे हैं, किस टाइप से हमको इसको सॉल्व करना है, ये सारी चीजें आप लोग जो है उनको देख लीजिए। और इतना नंबर चार सौ में दो सौ चालीस से दो सौ पचास अगर आपने अच्छे से पढ़ाई किया है तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आप लोगों को बता दें जिनकी भी रीजनिंग वीजनिंग अच्छी होती है वो पचास में सौ नंबर आराम से ले आता है। मैथ वाले भी जिनकी अच्छी है वो भी ले आता है, जीके वाले भी थोड़ा बहुत पढ़ के जाइएगा अच्छे से, ठीक है। तो आप सभी लोगों को यहां से चीजें जो है देखने को मिल सकती है। तो आप सभी लोग इसकी अच्छे से पढ़ाई करिए। आपको बाकी इस चैनल पर आप लोग भरोसा रखिए, हर एक जगह पर हर स्टेप पर ये जो है चैनल आपकी मदद करता हुआ हमेशा दिखाई देगा। बस आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा। तो अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हो, बाकी इस चैनल पर जो भी कटाप बताई गई उससे इधर उधर कटाप बिल्कुल नहीं जाने वाली है, तो आप इसको आप आराम से पढ़ सकते हो। तो वीडियो अगर हेल्पफुल लगी तो प्लीज आप वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करें, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में किसी खास अपडेट के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।